हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं नॉर्मल डिलीवरी के लिए क्या क्या खाएं। garbhavastha में संतुलन आहार लेना बेहद ज़रूरी होता है। इस दौरान महिला के शरीर को विटामिन, मिनरल और पोषक तत्व की आवश्यकता होती है। pregnancy की दूसरी और तीसरी तिमाही में आपको करीब 350 से 500 तक ज़्यादा कैलोरी लेनी चाहिए। इस समय आपके आहार में आवश्यक पोषक तत्व न होने से बच्चे की विकास पर दुष्प्रभाव पड़ता है। नॉर्मल डिलीवरी के लिए क्या क्या खाना चाहिए? नॉर्मल डिलीवरी के लिए डेयरी उत्पादन खाना चाहिए। नॉर्मल डिलीवरी के लिए संतरे खाएं। शकरकंद के फ़ायदे। नॉर्मल डिलीवरी के लिए अंडे खाएं। नॉर्मल डिलीवरी के लिए फ़ायदेमंद होता है कम से कम वसा वाले मीट। नॉर्मल डिलीवरी के लिए पालक खाएं, ब्रोकली गोभी खाएं। नॉर्मल डिलीवरी के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदा पानी पीना होता है और नॉर्मल डिलीवरी के लिए केला भी खाएं। pregnancy के दौरान भ्रूण के विकास के लिए आपको प्रोटीन और कैल्शियम की अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। दूध से बनी चीज़ में अधिक मात्रा में प्रोटीन होता है। इसके साथ ही इनमें calcium, phosphorus, vitamin B, magnesium और जिंक भी पाया जाता है। इसके लिए नॉर्मल डिलीवरी के लिए इन्हें खाना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। दही में अन्य डेयरी उत्पादकों के मुकाबले अधिक मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। दही में प्रोबायोटिक अच्छे बैक्टीरिया भी पाए जाते हैं जो पाचन तंत्र को स्वस्थ करने का कार्य करते हैं। pregnancy में बायोटिक सप्लीमेंट्स लेने से भी गर्भवती डायबिटीज में संक्रमण और एलर्जी होने की संभावनाएं कम होती हैं। नॉर्मल डिलीवरी के लिए संतरा दो तरह से फ़ायदेमंद होते हैं। पहला, संतरे में 90 प्रतिशत रस मौजूद होते हैं जो pregnancy के दौरान पानी की ज़रूरत को पूरा करने का काम करता है। दूसरा, इसमें अधिक मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो आपके बच्चे की त्वचा को सुंदरता और मुलायम बनाता है। इसके अलावा संतरा संक्रमण से बचाने में भी मददगार साबित होता है। नॉर्मल डिलीवरी के लिए शकरकंद खाना फ़ायदेमंद होता है। शकरकंद में अधिक मात्रा में बीटा कैरोटीन मौजूद होते हैं जो शरीर में पहुंचकर विटामिन ए में परिवर्तित हो जाते हैं। शारीरिक विकास के अलावा विटामिन ए अधिकतर कोशिकाओं और ऊतकों को अलग-अलग करने का कार्य करता है।
भ्रूण के विकास में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। गर्भवती महिलाओं को विटामिन ए के करीब 10 से 40 प्रतिशत ज़्यादा खाने की सलाह दी जाती है। प्रेग्नेंट महिला के लिए बीटा कैरोटीन विटामिन ए का एक महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है, जो शकरकंद में यह भरपूर मात्रा में पाया जाता है। करीब 100 से 150 ग्राम शकरकंद खाने से विटामिन ए की रोजाना की ज़रूरत पूरी हो जाती है। अंडा आपको स्वस्थ बनाए रखने में महत्वपूर्ण होता है। अंडे में सभी तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। एक अंडे में करीब 77 कैलोरी अधिक मात्रा में प्रोटीन और फैट मौजूद होते हैं। इसके साथ साथ अंडे में मिनरल और विटामिन भी पाए जाते हैं। कम वसा वाले मीट में आयरन की अधिक मात्रा होती है। pregnancy के दौरान महिलाओं के शरीर को आयरन की दुगनी मात्रा की ज़रूरत होती है। इसके लिए आपको आसानी से पचने वाले आयरन युक्त खाद्य पदार्थ को भोजन में शामिल करना चाहिए। garbhavastha के दौरान कम से कम आपको सुबह से शाम तक तीन लीटर पानी पीनी चाहिए।